हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत amazing होने वाली है। आज की वीडियो की लिंक में आपको वीडियो, आज की वीडियो जो है बहुत amazing है, एंड तक देखनी है आपको, ज़रा से भी स्किप नहीं करना है। ओके दोस्तों, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसी सेटिंग्स बता रहा हूँ जो शायद आपको मे बी पता हो, मे बी नॉट. ओके दोस्तों, तो आपको कैसे यूज़ करना है मैं आपको बताऊंगा। वीडियो को स्किप नहीं करना है ज़रा सा भी। ओके दोस्तों, अगर स्किप करेंगे तो काफ़ी कुछ मिस कर देंगे। ओके दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहले एक सेटिंग आएगी जिसे बोलते हैं हम डू नॉट डिस्टर्ब. जैसा इसका नाम इंडिकेट करता है कि अगर आप कोई काम कर रहे हैं तो कोई आपको डिस्टर्ब ना करे। आप मोबाइल पे कुछ भी काम कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि कोई आपको डिस्टर्ब ना करे, तो इसके लिए Android में एक सेटिंग आती है डू नॉट डिस्टर्ब के नाम से। किसी किसी के मोबाइल में आती है डू नॉट डिस्टर्ब गेमिंग के नाम से, किसी के मोबाइल में कुछ तो किसी के मोबाइल में कुछ। ओके दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ज़रूरी नहीं है ये सेटिंग आपको एक ही जगह मिले, हर मोबाइल के हिसाब से, हर मॉडल के हिसाब से अलग-अलग जगह मिल सकती है। ओके दोस्तों, किसी में कहीं तो किसी में कहीं। ओके दोस्तों, अब जैसे कि देख सकते हैं मैं Redmi Note 5 Pro use कर रहा हूँ। ओके दोस्तों, मेरी ये सेटिंग बाहर मुझे यहीं पे मिल जाती है, देखिए डी एन डी के नाम से, जिसे मैं एक्टिवेट कर दूँगा तो ये सेटिंग चालू हो जाएगी और कोई मुझे डिस्टर्ब नहीं कर पाएगा। लेकिन चलो यहाँ पे चेक करते हैं दोस्तों कि यहाँ पे ये सेटिंग मुझे कहाँ मिलती है। ओके दोस्तों, तो ये सेटिंग मुझे यहाँ पे आके मिल जाएगी साउंड एंड वाइब्रेशन में। ओके दोस्तों, साउंड एंड वाइब्रेशन में आके मैं यहाँ पे ये सेटिंग मुझे आसानी से मिल जाएगी साइलेंट डी एन डी के नाम से, मैं इसे ऑन कर सकता हूँ। लेकिन किसी किसी के मोबाइल में कहीं पे भी मिल सकती है, पासवर्ड या सिक्योरिटी में भी मिल सकती है। ओके दोस्तों, एडवांस सेटिंग में भी मिल सकती है। ओके दोस्तों, ये हमारी हुई आज की एक बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग। एक सेटिंग ऐसी है दोस्तों जिसमें आप बैकग्राउंड ऐप लॉकर की तरह यूज़ कर सकते हैं। ऐप लॉकर से कहने का मतलब है दोस्तों, मैं बताता हूँ। जैसे कि आपको दोस्तों पता होगा, यहाँ पे इस तरीके से हम क्लिक करके साइड वाले बटन पे क्लिक करके हम बहुत सारी जि-, जितनी भी यहाँ पे एप्लीकेशन बैकग्राउंड रनिंग है इनको हटा सकते हैं इस क्रॉस बटन पे क्लिक करके। लेकिन इन केस अगर आप चाहते हैं कि कोई आपकी ऐप बैकग्राउंड में चलती रहे इस पे क्लिक करने के बाद भी, ओके दोस्तों, तो वो आप कैसे कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो आप क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे दोस्तों अलग-अलग तरीके से चीज़ें आती हैं। किसी किसी के मोबाइल में यहीं पे एक आइकन शो हो जाता है लॉक करके। जैसे कि चलिए मैं पहली वाली ये सेटिंग वाली चीज़ को होल्ड करके रखता हूँ। अब देखिए यहाँ पे तीन चीज़ आ गई।
अब देखिए दोस्तों यहाँ पे ये तीन चीज़ आ गई। ओके दोस्तों, अब देखिए लॉक का आइकन है, जैसे ही मैं लॉक करूँगा तो ये चीज़ हो जाएगी लॉक मेरी, और ये लॉक होने के बाद अब ये लॉक हो चुकी है और ये यहाँ से नहीं जाएगा। ओके दोस्तों, तो इस तरीके से इन सेटिंग्स का आप यूज़ कर सकते हैं। ओके दोस्तों, तो समझ में आया होगा दोस्तों, उम्मीद है ये वीडियो आपको समझ में आई होगी, ये सेटिंग आपको ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा वीडियो को। ओके दोस्तों, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों। ओके दोस्तों, तो बहुत सेटिंग्स के बारे में और भी हम आपको फर्दर बताएंगे। तो अगर ये वीडियो आपको ज़रा सा पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।